देखिए, Dayanand Darshan और इस्लाम ये दोनों के दोनों आपके यूजीसी नेट में नए, इस्लाम पहले भी था, दयानंद दर्शन एक नया इंक्लूड किया हुआ टॉपिक है। तो इस दर्शन के ऊपर जो चीज़ें हम लोग ऑब्जर्व कर सकते हैं या जिन चीज़ों के ऊपर हमें सवाल आ सकता है वो थोड़ी सी मेमोरी बेस्ड हो सकती हैं, क्योंकि दयानंद दर्शन का हम लोग क्रक्स समझेंगे कि बेसिकली दयानंद दर्शन जो कि दयानंद सरस्वती जी के द्वारा दिया गया था, दयानंद सरस्वती जी के विचारों को ही बेसिकली दयानंद दर्शन कहा जाता है। तो उनके विचारों से हम लोग क्या सीख सकते हैं, शिक्षा में क्या-क्या चीज़ें ला सकते हैं, इसी के ऊपर दयानंद दर्शन को इसी चीज़ को सोचकर यूजीसी नेट के सिलेबस में डाला गया है। और क्योंकि वह बहुत ही नया टॉपिक है तो इसलिए इसमें, और अगर आप बीएड और एमएड की बुक्स देखेंगे तो उसमें भी आपको दयानंद दर्शन आ, कुछ ही किताबों में मिलेगा, सारी किताबों में दयानंद दर्शन नहीं मिलेगा। कारण इसका यह है कि बीएड और एमएड के मैक्सिमम जगह पर इस सिलेबस में नहीं पढ़ाया जाता। तो दयानंद दर्शन को समझने के लिए थोड़ा सा दयानंद सरस्वती जी के बारे में समझते हैं, क्योंकि जो आपको स्टेटमेंट वाइज जो क्वेश्चन आते हैं उन क्वेश्चन को करने के लिए कई बार, अब देखिए ये पॉसिबल नहीं है कि हर व्यक्ति के द्वारा लिखी गई कही गई सारी स्टेटमेंट्स हम लोगों को याद हो जाएं, लेकिन अगर हमें उस व्यक्ति को समझ लिया है, हमने उनके विचारों को समझ लिया है, वो किस चीज़ पे फोकस करते थे उनको समझ लिया है, तो हम कुछ कही गई बातों से उनको रिलेट कर सकते हैं कि ये किसके संदर्भ में होंगी। जैसे कि जब हम दयानंद दर्शन की बात करते हैं तो दयानंद दर्शन में स्वामी दयानंद सरस्वती, जिनका जो बचपन का नाम था वो मूल शंकर था। इनका जन्म बारह फरवरी 1824 में गुजरात के टंकारा में हुआ था और ये एक अच्छे खासे परिवार से थे, तो इनको समृद्ध परिवार से थे, तो किसी तरह की धन धान्य की कोई कमी नहीं थी। और ब्राह्मण परिवार में जन्म होने के नाते ये इनके यहाँ पूजा पाठ ये सब बहुत ज़्यादा होता हुआ करता था और इनके पिताजी शिव शंकर भगवान के बड़े भक्त थे, तो ये भी घर में बहुत पूजा पाठ किया करते थे। एक एक दिन ऐसी घटना हुई जिससे कुशाग्र बुद्धि के तो ये थे ही, अब उस घटना से, उस घटना में हुए इंसिडेंट से उन्हें ऐसा लगा कि शायद जो चीज़ें हम लोग समझ रहे हैं या देख रहे हैं वो वैसी नहीं है जैसी होनी चाहिए। वो घटना बड़ी सिंपल सी घटना थी, आप लोगों ने भी अगर दयानंद जी को पढ़ा होगा तो वो घटना के बारे में पढ़ा होगा कि शिवरात्रि का व्रत इन्होंने रखा था और पिताजी के कहने पर इन्होंने पूरी पूजा पाठ ये सब किया करते थे और पिताजी के बड़े भक्त भी थे। तो उन्हीं के कथनानुसार इन्होंने शिवरात्रि के दिन ही रात्रि जागरण के लिए कहा गया इनको कि रात्रि जागरण करना है। और रात्रि जागरण करने के लिए वो शिव शंकर भगवान की जो मूर्ति थी उसी के पास ही इन्होंने वहाँ पर वहाँ लेट गए। और रात में इन्होंने क्या देखा कि एक चूहा आता है और वहाँ पे रखे हुआ जो प्रसाद था उसको खा जाता है। तो इन्होंने उसी समय अपने पिताजी से प्रश्न किया कि पिताजी देखिए ये भगवान का जो प्रसाद है ये एक चूहा खा रहा है, तो इस अब, अब भगवान जो अपने ही प्रसाद की रक्षा नहीं कर पा रहे वो हमारी रक्षा कैसे करेंगे? तो उनके पिताजी ने कहा कि ये तो भगवान की मूर्ति एक प्रतीकात्मक रूप में है, असली भगवान तो कैलाश पर्वत पर है। इन्होंने मजाक मजाक में उन्होंने बोल दिया था। लेकिन ये संतोषजनक आंसर ना पाकर उन्हें ऐसा लगा कि <clears throat> कि ये बात उनके दिमाग में बैठ गई कि क्यों ऐस मूर्ति पूजा क्यों की जाती है। उसी दिन से उनको मूर्ति पूजा करना अच्छा नहीं लगना आरंभ हुआ। और दो घटनाएं और थीं जो छोटी-छोटी जिन्होंने उनके जीवन पे बहुत प्रभाव डाला। एक घटना थी उनकी बहन की मृत्यु हैजा से, कोलेरा से हो जाना, और दूसरा उनके अंकल की मृत्यु, उनके चाचा जी की मृत्यु। और इन दोनों की जो असमय मृत्यु थी, उस असमय मृत्यु से ने इनको इतना झंझोड़ दिया था अंदर से कि इनको ऐसा लगा कि इतना दुख क्यों है, मतलब इतना दुख की वजह से इनके पिताजी अचेत हो गए थे और इन्हें भी काफ़ी वो महसूस हो रहा था। और तो इनके इतना ज़्यादा इन्होंने दुख महसूस किया तो इन्हें ऐसा लगा कि दुख का निवारण भी तो होगा, दुख क्यों है, क्यों इसके बारे में जानना चाहिए। और क्योंकि मूर्ति पूजा से ये पहले ही थोड़े से विचलित हो चुके थे, तो फिर उन्होंने 21 वर्ष की उम्र में संन्यास लेने का निश्चय लिया। और इनके, इनको रास्ते में कई लोग मिले जिन्होंने इनको अलग-अलग तरह की चीज़ें सिखाई, और लेकिन इनके जो वास्तविक गुरु हैं वो आ, स्वामी विरजानंद जी हैं, जिन्होंने इन्हें वेदों का ज्ञान दिया। और वेदों का ज्ञान देने के पश्चात जब उन्होंने इन्होंने उनको गुरु दक्षिणा देने के लिए कुछ लौंग ऑफर की, तो उन्होंने कहा कि मुझे गुरु दक्षिणा में यह चाहिए कि जिस तरीके से लोग वेदों का गलत मतलब निकालते हुए अपने स्वार्थ सिद्धि के लिए गलत गलत अवधारणाएं जो समाज में आ गई हैं, जो कुरीतियां समाज में आ गई हैं, उन कुरीतियों को यदि आप दूर करने के लिए प्रयास करोगे तो ये ही मेरी गुरु दक्षिणा होगी। तो इसलिए उन्होंने इन सब चीज़ों को और उन्होंने अपने गुरु जी की बात को मानते हुए फिर आगे चल के इन कुरीतियों को दूर करने का प्रयास किया। ये देशभक्त, समाज सुधारक और सामाजिक एक चिंतक भी थे।
और हिंदू धर्म में जितनी कुरीतियां थीं उनका इन्होंने भरपूर तरीके से जमकर विरोध किया। इनका कहना था कि वेदों में कहीं भी वेदों में कहीं भी मूर्ति पूजन के बारे में नहीं लिखा हुआ, तो मूर्ति पूजा क्यों करते हैं। दूसरा, इनका कहना था कि वेदों की सत्ता ही सर्वोपरि है। वेदों को समझना और इतना आवश्यक है जितना कि हमारे लिए जीना आवश्यक है। यदि हम जीना और जीने के ढंग को जानना चाहते हैं तो हमें वेदों की ओर लौट लौटना पड़ेगा और वेदों की ओर लौटो, ये इनका बहुत ही प्रमुख सिद्धांत है। इन्होंने एक ना, नारा दिया था और ये बात कई बार बोलते थे, तो इसलिए वेदों की ओर लौटो इनका एक प्रमुख नारे नारे के रूप में प्रसिद्ध हुआ। और ये आपको एग्जाम में क्वेश्चन भी आ सकता है कि किस किस व्यक्ति ने ये कहा कि वेदों की ओर लौट लौटो, क्योंकि दयानंद सरस्वती जी का दर्शन नया है तो इसमें मैंने पहले ही बताया कि आपको मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन ज़्यादा मिलने वाले हैं, तो इसीलिए इस इज़म के बारे में हम लोग पहले कंटेक्स्ट समझ, इसका संदर्भ समझ समझ लेते हैं। संदर्भ समझने के बाद फिर इसमें और क्या क्या चीज़ें हमसे पूछी जा सकती हैं उनको हम लोग स्टार्ट करते हैं। अब इन्होंने क्या क्या किया, इन्होंने सबसे प्रमुख आर्य समाज की स्थापना की। आर्य समाज के स्थापक इनको माना जाता है और आर्य समाज की स्थापना करने के साथ ही इन्होंने हर धर्म, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो ईसाई हो, हर धर्म को चैलेंज किया और उसमें व्याप्त बुराइयों का खंडन किया। इनका किसी धर्म विशेष से कोई दुश्मनी नहीं थी, लेकिन हर धर्म में जो जो बुराइयां इन्हें लगती थी वो उन बुराइयों के बारे में बड़े ही तर्कपूर्ण तरीके से बातों को रखते थे। और आपको ये बात जानकर बड़ा आश्चर्य होगा, इनको ईसाई और इस्लाम धर्म से इतना विरोध नहीं मिला उनका बुराइयों का खंडन करने के लिए, जितना विरोध इन्हें हिंदू धर्म की में व्याप्त बुराइयों का खंडन करने के लिए मिला। तो ये इनको कई बार कई जगह का उनको बदनाम करने का प्रयास किया गया, इनको इनके बारे में गलत गलत मिथ्या अवधारणा फैलाने का प्रयास किया, लेकिन किसी भी व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं हुआ जो इन्हें तर्क की दृष्टि से हरा सके। तो इस वजह से इनको एक बहुत ही तार्किक दार्शनिक कहा जाता है। आरंभ में इन्होंने अपने जितने भी प्र, प्रवचन दिए थे या अपनी बातें कही थी, उपदेश दिए थे, वो सारे के सारे संस्कृत में थे। लेकिन 1872 में जब ये कलकत्ता पहुंचे थे तो कलकत्ता में इनके एक, एक बहुत ही परम शिष्य हुए हैं जिनका नाम है अभी एक मिनट होल्ड कीजिए, क्योंकि बताना ये हाँ जी, अठारह सौ बहत्तर में कलकत्ता में इनके केशव चंद सेन, सॉरी नाम मैं भूल गया था, केशव चंद सेन, इन्होंने इनको ये राय दी। ये सवाल आपको आ सकता है कि स्वामी दयानंद सरस्वती जी के कौन से शिष्य ने इनको हिंदी में भाषण देने की राय दी। Priyanka Raidu, I can also explain with PPT presentation, but uh, since it's a very uh, memory based question, uh, so there are uh, 10 or 15 questions that can be asked from this topic, and I will try to cover up all these questions with relative uh, context also, so that uh, ये क्वेश्चन आपके दिमाग में एकदम बैठ जाएं। अब लाइव ऑप्शन में मोबाइल से करते हुए मेरे को अभी स्क्रीन शेयरिंग का ऑप्शन नहीं आ रहा है, बट I will try कि नेक्स्ट क्लास में आपको पीपीटी प्रेजेंटेशन के साथ ही ये चीज़ें बताने का प्रयास करूं। हाँ जी, तो अठारह सौ बहत्तर में केशव चंद्र सेन जी ने इनको राय दी थी कि आप संस्कृत के साथ साथ, संस्कृत में तो भाषण आपने बहुत दिए हैं, यदि आप हिंदी में भाषण देंगे तो आपके और ज़्यादा लोग, मतलब अभी अभी तो आपके भाषण से केवल विद्वानों को फ़ायदा होता है, लेकिन उससे क्या होगा, आम जनता को भी बहुत फ़ायदा होगा, उनको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएंगी। तो इसलिए केशव चंद्र सेन जी के कहने पर इन्होंने हिंदी में भाषण देना आरंभ किया। वेदों की ओर लौटो, इसके इसी चीज़ के साथ ही इन्होंने वेदों की सत्ता को सर्वोपरि माना और ये कहते थे कि वेदों को समझना बहुत ही ज़रूरी है और वेदों के अंदर कहीं भी कहीं भी ये नहीं लिखा हुआ कि जाति जन्म से निर्धारित होती है। वेदों में कर्म के सिद्धांत, कर्म के आधार पर जिस तरीके से जाति का वर्णन किया गया है, उसी चीज़ को उन्होंने सामान्य भाषा में लोगों को बताने का प्रयास किया और वेदों में हिंदू धर्म में व्याप्त बुराइयों का विरोध करते हुए वेदों की की भाषाओं को, वेदों के उपदेशों को मानने के लिए इन्होंने लोगों को प्रेरित किया। इसके अलावा अगर आप एक और सवाल आपसे पूछा जा सकता है कि वैदिक दर्शन किसने दिया, तो क्योंकि वैदिक दर्शन, वैसे तो कई सारे दर्शन को वैदिक दर्शन कहा जाता है, लेकिन दयानंद सरस्वती के दर्शन का नाम ही वैदिक दर्शन है, क्योंकि ये पूरे तरीके से वेदों पर आधारित है। इन्होंने वेदों के अलावा कुछ और कहा ही नहीं। इनकी किताब है Satyarth Prakash, you can note the name, Satyarth Prakash, it's a very important book. और इन्होंने जो धर्म समाज, जो आर्य समाज की स्थापना की और आर्य समाज की स्थापना के जो नियम बनाए और जिन जिन बातों को उन्होंने खंडन किया, सत्यार्थ प्रकाश में चौदह चैप्टर्स हैं, फोर्टीन चैप्टर्स। हर चैप्टर में इन्होंने वन बाय वन जितने भी चीज़ों के बारे में बोला है उसमें उन्होंने लिखा उन चीज़ों के बारे में। और अगर आपको मौका मिले तो सत्यार्थ प्रकाश को पढ़ने का प्रयास करें, और यदि पढ़ ना पाएँ तो कम से कम उसकी उसकी एक समरी रीड कर लें। It's a very good book about Sanatan Dharma. इन्होंने सनातन धर्म का विकास करने का प्रयास किया। इन्होंने एक आंदोलन भी चलाया था जिसको शुद्धि आंदोलन कहते हैं। शुद्धि आंदोलन में इन्होंने क्या किया था कि इन्होंने जो लोग जिनको जबरन या किसी लालच की वजह से धर्म परिवर्तन कराया गया था, उन लोगों को वेदों का महत्व बताते हुए और वेदों के का जीवन में क्या उपयोग है इस चीज़ को बताते हुए वापस सनातन धर्म से जोड़ने का प्रयास किया इन्होंने शुद्धि आंदोलन के दौरान। तो आपसे सवाल आ सकता है कि शुद्धि आंदोलन किसने चलाया? ये दयानंद सरस्वती जी ने चलाया था। तो दयानंद सरस्वती जी के बारे में हमने जितनी बातें पढ़ी उनमें से दो तीन बातें मैं रिपीट कर देता हूँ। आर्य समाज के संस्थापक थे, ये सवाल आपको पूछा जा चुका है। इनका जन्म कब हुआ था? 12 फरवरी 1824 में गुजरात के टंकारा में इनका जन्म हुआ था। इनका बचपन का नाम मूल शंकर था और, और ये समृद्ध परिवार से थे। और हिंदू धर्म में व्याप्त कुरीतियों का इन्होंने खुलकर विरोध किया था। इस बात इस मामले में ये बाकी विचारकों से काफ़ी अलग पाए जाते हैं। महिलाओं को उचित अधिकार दिलाने में इनकी बहुत बड़ी भूमिका थी। इन्होंने ये कहा कि देखिए, सती प्रथा और बाल विवाह, इनका इन्होंने राजा राम मोहन राय जी ने पहले ही का विरोध किया, करा दिया था, लेकिन इन्होंने भी अपने स्तर पर बहुत प्रयास करते हुए इन दोनों का जमकर विरोध किया और विधवा विवाह को बढ़ावा देने का प्रयास किया। इन्होंने कहा कि विधवा विवाह होना चाहिए और जो खास करके उन औरतों का जिनकी बहुत जल्दी उम्र में वो विधवा हुई हैं। तो औरतों के उत्थान के, महिलाओं के उत्थान के लिए इन्होंने बहुत कार्य किया, इसके लिए भी इनको जाना जाता है। बाकी सभी सुधार, देखिए अभी तक आपके जो सुधारक थे उसमें चार ही सुधारकों को आपको पूछा जाता था, जिसमें से आपके ये रविंद्रनाथ टैगोर जी, स्वामी विवेकानंद जी, गांधी जी और अरबिंदो घोष, ये चार ही हर बार पूछे जाते थे। अब आपके सिलेबस में कुछ और विचारकों को डाला गया है जिसमें दयानंद सरस्वती जी भी हैं। तो इसलिए इनमें से जो सवाल आपको पूछा जा सकता है, कुछ इनके टैग लाइन्स हैं इनकी, जैसे कि वेदों की ओर लौटो, भारत का मार्टिन लूथर किसको कहा जाता है, ठीक है, इनको भारत का मार्टिन लूथर भी कहा जाता है। किन्होंने महिला भूमिका को उचित अधिकार दिलाने के लिए सबसे ज़्यादा संघर्ष किया, दयानंद सरस्वती जी का नाम उसमें आ सकता है। इसके अलावा इन्होंने स्वराज का नारा भी दिया। 1876 में इन्होंने स्वराज्य का नारा भी दिया, जिसको बाद में लोकमान्य तिलक ने भी अपने उसमें यूज़ किया था।
अब हम बात करते हैं वैदिक दर्शन की। इन्होंने अपने वैदिक दर्शन में चार स्तंभ माने, चार मुख्य चीज़ें मानी है। कर्म सिद्धांत, पुनर्जन्म, ब्रह्मचर्य, संन्यास। I repeat, कर्म सिद्धांत, पुनर्जन्म, ब्रह्मचर्य, संन्यास। तो दयानंद सरस्वती जी के अनुसार एक व्यक्ति को अपने जीवन में इन चार चीज़ों का बहुत ध्यान रखना चाहिए। पहला है कर्म सिद्धांत। ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि हमें अपने कर्मों का एक हिसाब रखना चाहिए। इनके अनुसार कि कोई भी व्यक्ति अपने कर्मों से बच नहीं सकता। और उन्होंने एक लॉजिक दिया। इन्होंने कहा ईश्वर में, अल्लाह में, जीसस में सब लोग विश्वास करते हैं। तो बहुत से लोगों ने की बात को माना, हाँ सब लोग विश्वास करते हैं। तो दूसरा इन्होंने सवाल किया कि क्या आपको लगता है कि ईश्वर कभी कुछ गलत करेगा? तो यूनैनिमस कंसेंट के साथ सबने कहा कि बिल्कुल, हमें ऐसे लगता है कि भगवान कभी कुछ गलत नहीं करेगा। अच्छा, तो फिर उन्होंने अगला सवाल किया, तो क्यों भगवान ने किसी को गरीब घर में पैदा किया, कि क्यों भगवान ने किसी को अमीर घर में पैदा किया? अब इस सवाल का जवाब बहुत से लोगों पे नहीं था। तो इसी इसी को आधार बनाते हुए और ऐसे कई सारे तर्कों को आधार बनाते हुए इन्होंने कर्म का सिद्धांत और पुनर्जन्म के सिद्धांत को जोड़ा। इनके अनुसार कर्म का सिद्धांत भैया बताता है कि आप जैसा कर्म करेंगे आपको वैसा ही फल मिलेगा, और उसी आधार पर ही पुनर्जन्म का सिद्धांत भी लागू होता है। इन्होंने कहा कि अगर कोई व्यक्ति बहुत ही पिछड़े हुए परिवार में, आर्थिक रूप से पिछड़े हुए परिवार में, सामाजिक रूप से पिछड़े हुए परिवार में अगर पैदा होता है तो उसका कहीं ना कहीं पिछले जन्म के उसके कर्म ऐसे हो सकते हैं जिसकी वजह से वो यहाँ पर है, और इस जन्म के कर्मों के आधार पर हम अगले जन्म के अगले जन्म का सुनिश्चयन कर सकते हैं। और यदि अल्टीमेट एम, जैसा कि मैंने बताया भारतीय दर्शन में हर किसी का अल्टीमेट एक सेल्वेशन है, यानी कि मोक्ष प्राप्ति। तो मोक्ष प्राप्ति यदि आप करनी है तो आपको अपने कर्मों का शुद्धिकरण करना होगा, आपको ब्रह्मचर्य का पालन करना होगा, आपको संन्यास का पालन करना होगा। तो आपको ये सवाल आ सकता है कि दयानंद दर्शन के चार प्रमुख स्तंभ कौन से हैं, या निम्न में से कौन सा दयानंद दर्शन के अनुसार दिए गए चार स्तंभों में से एक नहीं है। तो ये चार स्तंभ कौन कौन से हैं? कर्म सिद्धांत, पुनर्जन्म सिद्धांत, ब्रह्मचर्य सिद्धांत और संन्यास का सिद्धांत। इसके अलावा सत्यार्थ प्रकाश के बारे में मैंने आपको बता ही दिया, इनकी एक बहुत बहुत ही फेमस किताब। देखिए दयानंद दयानंद सरस्वती जी को अगर आप समझना चाहेंगे, उनको पढ़ना चाहेंगे तो सत्यार्थ प्रकाश को पढ़ लीजिए, आपको आपकी कई सारी भ्रांतियां दूर हो जाएंगी।
कई कर्म कांडों का इन्होंने बहुत विरोध किया, इन्होंने पाखंडों का बहुत विरोध किया, इन्होंने ऐसी चीज़ें जो हिंदू धर्म में व्याप्त थी उनका खुलकर विरोध किया, जो कि समाज के जो सही नहीं थी। जैसे सती प्रथा की बात करें, बाल विवाह की बात करें, और भी कई ऐसी प्रथाएँ जो सामाजिक रूप से सही नहीं थी, उन सब का इन्होंने खुलकर विरोध किया, जिसके लिए इनको लोगों का विरोध भी झेलना पड़ा। लेकिन जब ये तर्क करते थे तो तर्क में कोई इनका जवाब नहीं दे पाता था, इसलिए इनके फॉलोअर्स धीरे धीरे बढ़ने शुरू हो गए। और लोगों को वेदों से जोड़ने के लिए ही इन्होंने और सनातन धर्म की ओर वापस लाने के लिए ही इन्होंने एक तो शुद्धि आंदोलन चलाया था और दूसरा इन्होंने अपने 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 स्तर पर आर्य समाज की स्थापना करी, जिसमें अगर आप आर्य समाज को थोड़ा बहुत जानते होंगे तो आप देखते होंगे कि उसमें मूर्ति पूजा नहीं की जाती और आर्य समाज पूरे तरीके से वेदों पर आधारित चीज़ों को ही मानता है, उन्हीं को ही उन्हीं को ही फॉलो करता है। तो जो मैंने अभी तक पॉइंट बताए उनमें से आपको कुछ पॉइंट्स नोट करने वाले थे जो मैंने आपको साथ के साथ बता दिया था। इसके अलावा आपको एक और प्रश्न आ सकता है कि इनके कुछ प्रमुख शिष्य हुए हैं जिनका काफ़ी नाम है, जैसे स्वामी श्रद्धानंद जी। ठीक है, इस स्वामी श्रद्धानंद जी के बारे में आप जानते होंगे। उन्होंने बहुत, वो भी एक बहुत पहुँचे हुए ऋषि थे और काफ़ी काफ़ी उन्होंने समाज के लिए कार्य किया, समाज सुधारक भी रहे। तो वो दयानंद सरस्वती जी से बहुत प्रभावित थे और दयानंद सरस्वती जी, क्योंकि दयानंद सरस्वती जी अपनी शिक्षाओं में योग को भी एक महत्वपूर्ण हिस्सा मान, मानते थे, तो उन्हीं के और उनकी शिक्षाओं को मानते हुए स्वामी श्रद्धानंद जी ने हरिद्वार के निकट कांगड़ी में गुरुकुल की स्थापना की। तो आपको प्रश्न आ सकता है कि हरिद्वार के निकट कांगड़ी में गुरुकुल की स्थापना किसने की या स्वामी श्रद्धानंद जी किसके शिष्य थे? ठीक है, तो इस तरीके से प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। इसके अलावा आपसे एक और सवाल आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। आपने डीएवी संस्था के बारे में सुना होगा, दयानंद एंग्लो वैदिक। तो दयानंद एंग्लो वैदिक की स्थापना जिसने की थी वो श्री लाला हंसराज जी थे और लाला हंसराज जी भी इन्हीं के ही परम शिष्य थे। तो एक सवाल आपको ये भी बनता है कि दयानंद एंग्लो वैदिक कॉलेज की स्थापना किसने की और कब की और कहाँ की? तो ये आप बताएँगे कि दयानंद एंग्लो वैदिक कॉलेज की स्थापना सबसे पहले लाला हंसराज जी ने लाहौर में की 1886 में, 1886। I repeat, Lala Hansraj ji has established Dayanand Anglo Vedic College, that is DAV College, first DAV College in 1886 uh, in Lahore, in currently which is in Pakistan. So uh, along with this there are some more things uh, that uh, we should study.
So one more question you, you may be asked that how many chapters are there in Satyarth Prakash? So you can say there are 14 chapters in Satyarth Prakash. हालांकि उसमें जो सबसे पहला चैप्टर है उसमें ओम शब्द के महत्व से उन्होंने शुरू किया है। अब अगर आप आर्य समाज को भी देखेंगे तो आर्य समाज में सबसे महत्वपूर्ण शब्द जो माना गया है वो ओम को माना गया है। <clears throat> तो ओम से आरंभ करते हुए चैप्टर नंबर 13, 14 में क्रिश्चियनिटी और कुरान को ये ए, के बारे में अपने व्यूज़ देते हैं कि उनमें से कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो अच्छी हैं, कहाँ चीज़ें ऐसी हैं जिनका ये खुलकर खंडन भी करते हैं। तो सत्यार्थ प्रकाश जो इनकी किताब है उसके हर चैप्टर का आ, मैं सिर्फ एक नाम बता देता हूँ, you can note it down from internet. Satyarth Prakash के किताब के 14 चैप्टर हैं, 14 चैप्टर्स आर देयर, और he has written different things in all different fourteen chapters and each chapter is very relevant. और आर्य समाज में तो ये किताब लोग बहुत uh, uh, ध्यान से पढ़ते हैं और जो, जो भी व्यक्ति दयानंद सरस्वती जी को जानना चाहता है, सनातन धर्म को वास्तविक रूप से जानना चाहता है, वो दयानंद सरस्वती जी की इस किताब को जरूर पढ़े, क्योंकि दयानंद जी के अनुसार हिंदुत्व भी जो, जो हम हिंदू धर्म बोलते हैं, वह सही मायनों में जो धर्म है वो सनातन है, सनातन धर्म जो कि वेदों को का पूरी तरीके से पालन करता है, वेदों को मानने वाला धर्म है। ठीक है, तो इनके अनुसार आ, सनातन धर्म की जो सॉरी जो किताब थी सत्यार्थ प्रकाश, उसके 14 चैप्टर्स हैं, जिसके फर्स्ट चैप्टर में इन्होंने ओम को एक्सपोजिशन किया है, ओम का पूरा डिटेल में, ओम के बारे में, ओम शब्द के बारे में, ओम की पावर के बारे में बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किया है। उनका जो सेकंड चैप्टर है सत्यार्थ प्रकाश का, उसमें उन्होंने guidance on upbringing of children, कि बच्चों का पालन पोषण कैसे किया जाए, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें ध्यान में रखनी है बच्चों का पालन पोषण करते हुए, वो चैप्टर नंबर 2 में उन्होंने बताई है। चैप्टर नंबर 3 में उन्होंने बताया कि how the life of brahmacharya assist the person in achieving the salvation. ठीक है, तो ब्रह्मचर्य के बारे में और ब्रह्मचर्य से के, के संबंध में क्या क्या हमें कार्य करने चाहिए, कैसे करना चाहिए, कैसे उसका पालन हम लोग करना चाहिए, वो सब चैप्टर नंबर 3 में उन्होंने ब्रह्मचर्य और एक विद्यार्थी और अध्यापक की क्या भूमिका होती है उसको उन्होंने चैप्टर 3 में एक्सप्लेन किया है। चौथे चैप्टर में इन्होंने मैरिज और मतलब शादी और शादी की का जीवन, वैवाहिक जीवन और विवाह के बारे में एक्सप्लेन किया है, मैरिज एंड मैरिड लाइफ के बारे में एक्सप्लेन किया है। In the fifth chapter he has explain how we can give up the materialism, जो संसारिक चीज़ों से जो मोह होता है उसको हम लोग कैसे गिव अप कर सकते हैं।
जो इन्हों जिसकी पहली अनुभूति इनको हुई थी जब इनकी सिस्टर की डेथ हुई थी और बहुत ज़्यादा इनको दुख हुआ था, तो वो इतने विचलित हो गए थे उस दुख से कि उनको उस दुख से छुटकारा पाने के लिए कोई रास्ता ढूंढने का प्रयास करना पड़ा। और उसी दौरान ही उन्होंने जब अपने गुरुजी से मिलकर इन सब चीज़ों के बारे में सीखा कि किस तरीके से हम अपने आप को मेटेरियलिस्टिक चीज़ों से अलग कर सकते हैं। और सिक्स चैप्टर में इन्होंने साइंस ऑफ गवर्नमेंट बताया कि किस तरीके से सरकार को कार्य करना चाहिए, किस तरीके से सरकार, सरकार क्या होती है, कैसे सरकार कार्य करती है। सेवन्थ चैप्टर में इन्होंने वेदा और गॉड के बारे में बताया कि ईश्वर किसे कहेंगे। ईश्वर इनके अनुसार परम ब्रह्म है जो कि सच्चित आनंद है। तो यहाँ से एक प्रश्न बनता है कि दयानंद सरस्वती जी के अनुसार ब्रह्म या किसके अनुसार ब्रह्म को सच्चित आनंद कहा गया है? तो सच्चिदानंद किसको, किसके अनुसार ब्रह्म को सच्चिदानंद कहा गया है? तो आप ये कह सकते हैं कि स्वामी दयानंद सरस्वती, वैसे तो कई लोगों ने कहा है, लेकिन स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने अपनी किताब सत्यार्थ प्रकाश के चैप्टर नंबर सेवन में ईश्वर को या ब्रह्म को सच्चित आनंद कहा है, जिसमें सत्य यानी सत्य जिसमें ट्रुथ और एग्जिस्टेंस दोनों है, चित्त यानी कॉन्शियसनेस और आनंद means bliss. So the combination of this is God which is known as Param Brahm और ब्रह्म। तो ये एक्सप्लेनेशन उन्होंने वेद और ईश्वर की एक्सप्लेनेशन चैप्टर नंबर सेवन में दी है। चैप्टर नंबर एट में उन्होंने creation, sustenance and dissolution of universe, universe कैसे बना, यूनिवर्स कैसे मेंटेन होता है, यूनिवर्स कैसे बना, यूनिवर्स कैसे मेंटेन किया जाता है और अल्टीमेटली यूनिवर्स का डिसोल्यूशन किस तरीके से होता है। तो ये उन्होंने चैप्टर नंबर एट में एक्सप्लेन किया है। चैप्टर नंबर नाइन में उन्होंने नॉलेज और इग्नोरेंस, इसके बीच में डिफरेंस बताया, किस तरीके से हम लोग नॉलेज गेन करते हुए इग्नोरेंस से दूर जा सकते हैं। चैप्टर नंबर टेन में उन्होंने डिजायरेबल और अनडिजायरेबल कंडक्ट के बारे में बताया है। चैप्टर नंबर इलेवन में he has explained the criticism of various religious sects prevailing in India. अलग अलग रिलीजियस सेक्ट्स इंडिया में उस टाइम पे प्रिवेल कर रहे थे, तो उसके, उसको क्रिटिसाइज किया उन्होंने इलेवन चैप्टर में। ट्वेल्व चैप्टर में उन्होंने चरवाक और बुद्धिज्म और जैनिज्म, जो कि अनीश्वरवादी दर्शन है, उसको उन्होंने डिटेल में एक्सप्लेन किया है चैप्टर नंबर ट्वेल्व में। और चैप्टर नंबर थर्टीन में उन्होंने अपने व्यूज़ दिए हैं क्रिश्चियनिटी के ऊपर, बाइबल के ऊपर, और चैप्टर नंबर फोर्टीन में इन्होंने अपने व्यूज़ दिए हैं कुरान के ऊपर। तो he was a very well learned personality, जिन्होंने न केवल अपने धर्म को बल्कि सभी धर्मों का अध्ययन करते हुए उनमें से जो चीज़ें, जो बुराइयां हैं, उनका खुलकर खंडन किया। हम में से बहुत से लोग दूसरे धर्मों के बारे में सोचते ही नहीं है, लेकिन इनके लिए धर्म अलग होता ही नहीं है। इनके लिए धर्म जोड़ता है ना कि तोड़ता है। इनके अनुसार मानवता ही सबसे बड़ा धर्म है और मानवता को आ, का जो धर्म है उसको पालन करने के लिए अगर आप उसको सच्चे तरीके से पालन करना चाहते हो तो आप वेदों का पालन करें, वेदों की शिक्षाओं का पालन करें। आप देखेंगे कि वेदों में कहीं भी यह नहीं लिखा हुआ कि जाति जन्म से होती है। इन्होंने इस बात पे बहुत खुलकर बोला इस बात को। इनके अनुसार कर्म के अनुसार वेदों में भी कर्म के अनुसार जाति बनाने का आश्रय किया था, यानी एक पिता के चार पुत्र भी अलग अलग कर्म कर के कर्म के आधार पर, उनके गुणों के आधार पर उनका वर्गीकरण किया जा सकता है। तो इस तरीके से समाज में जो अनइवननेस थी, ऊंच नीच थी, उसका विरोध करते हुए ये समा, समाज को समान मानते थे। और इतना ही नहीं कि ये अध्यात्म के बारे में ही बोलते थे, इन्होंने योग के बारे में बहुत बोला है। इन्होंने इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अपना बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन दिया है। ये इन्होंने मतलब राष्ट्र भक्त, अच्छा ये पहले ऐसे व्यक्ति थे, he was the first Indian in eighteen seventies who bluntly asked uh, uh, Britishers to say leave India because India is for Indians. Bharat जो है भारतवासियों का है। ये पहले व्यक्ति थे जिन्होंने खुलकर इस बात को बोला था। तो उस और इनके ही और कई जगह पर इन्होंने <coughs> ब्रिटिश गवर्नमेंट के जो ऑफर्स थे उनको ठुकराते हुए अपने देश के बारे में अपने लोगों को जागरूक कर, करते रहने का निश्चय किया। और बाद में इसी के चलते कई साजिशों के तहत इन इनकी बाद में मृत्यु हुई। लेकिन जाते जाते भी इन्होंने बहुत से कार्य ऐसे किए जो कि न केवल सनातन धर्म के लिए बल्कि हर धर्म के लिए बहुत ही आवश्यक थे। और उनकी यदि शिक्षाओं को अगर हम समझें, अपने जीवन में लेकर आएँ, तो बहुत सी चीज़ें हम उनसे सीख सकते हैं। अब सनातन धर्म के बारे में तो उन्होंने बहुत कुछ बोला। इन्होंने ब्रह्म के बारे में बोला, इन्होंने वैदिक दर्शन के बारे में बोला, इनकी हमने किताब के बारे में पढ़ा जो कि सत्यार्थ दर्शन थी। इसके अलावा अगर हम इनको शिक्षा से जोड़ें तो इतना सब पढ़ने के पश्चात आप खुद समझ सकते हैं कि इनके मेटाफिजिक्स क्या होगी। मेटाफिजिक्स डील्स विद रियलिटी। तो इनके अनुसार रियलिटी क्या है? वेद और वेदों में दिया गया ज्ञान ही वास्तविकता है। सो, अगर आपसे कोई पूछा जाता है what is the metaphysics according to Dayanand Saraswati ji, तो you can say that Vedas and the knowledge given in the Vedas is the reality in this world, is the only reality in this world. वो सिर्फ और सिर्फ वेदों की सत्ता को ही स्वीकार करने को कहते थे।
इसके अलावा इन्होंने कहा कि सबके लिए शिक्षा होनी चाहिए। शिक्षा में जाति के आधार पर, लिंग के आधार पर, समाज के आधार पर, आय के आधार पर किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए। हालांकि ये पाठ्यक्रम के जब निर्धारण की बात आती है तो वहाँ पर इन, इन्होंने ये सजेस्ट किया कि बॉयज़ और गर्ल्स के लिए अलग-अलग करिकुलम होना चाहिए, जिसके लिए इनको कुछ लोग क्रिटिसाइज़ करते हैं, लेकिन उस समय की परिस्थिति को ध्यान में रखते हुए इन्होंने उन सब चीज़ों को रखा था। इसके अलावा नैतिक शिक्षा पर इनका बहुत बल था और ये कठोर अनुशासन, स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन को फॉलो करने के लिए कहते थे। और एक और सवाल आपसे पूछा जा सकता है कि which of the following suggested that medium of instruction should be mother tongue plus Sanskrit language. Dayanand Sar-, Dayanand Saraswati ji was the first person who have suggested and the only person who have suggested that medium of instruction should be mother tongue plus Sanskrit language. Uh, along with this, uh, you may be asked who, who was the, uh, originator of Shuddhi Andolan, तो वो भी आपको मैंने बता ही दिया कि शुद्धि आंदोलन इन्होंने बनाया था। और, uh, रैशनलिज्म को, uh, एजुकेशन में लाने का जो श्रेय है वो भी इनको जाता है। इन्होंने बहुत बल दिया कि एजुकेशन ऐसी होनी चाहिए जो बच्चों को तर्क करना सिखाए और रेश, रेश, चीज़ों को लॉजिकल रीजनिंग से सॉल्व करना सिखाए। तो ये सारे इनके एजुकेशन में कंट्रीब्यूशन थे। I have tried my best to cover up most of the things, और if I, I would have forget anything, you can ask question. So अगर मुझे लगेगा कि कोई चीज़ रह गई तो मैं उस पर भी जवाब आपको दे दूंगा। अब दयानंद सरस्वती जी के दर्शन को पढ़ने के पश्चात अब हम लोग इस्लाम के बारे में पढ़ते हैं। इस्लाम के बारे में देखिए, हम लोग, अ, आपके यूजीसी नेट में जो दिया गया है एम्स, मेथड्स एंड करिकुलम, हमें हर इज्म के अकॉर्डिंग यही पढ़ना है, एम्स, मेथड्स एंड करिकुलम। और एक चीज़, अ, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूं, यूजीसी नेट में कई बार ये पूछा गया है what are the three branches of philosophy, तो उसका जवाब आप बताएंगे metaphysics, epistemology and axiology, main branches. Okay, metaphysics किससे डील करती है, तो वहां पे आपका जवाब रहेगा metaphysics deals with reality. Epistemology किससे डील करती है, ज्ञान मीमांसा किससे डील करती है, epistemology deals with knowledge. Then axiology किससे डील करती है, एक्सियोलॉजी डील्स विद वैल्यूज। इसके अलावा आपको एक और प्रश्न पूछा गया इसी के एक्सटेंशन में कि एम्स ऑफ एजुकेशन किसके, किस दर्शन की शाखा के आधार पर बनाए जाते हैं, तो उसका जो जवाब है कि aims of education are decided on the basis of metaphysics and metaphysics and axiology.
क्योंकि एक्सियोलॉजी में वैल्यूज़ के वैल्यूज़ दी गई हैं और मेटाफिजिक्स में रियलिटी दी गई है। हम एम्स ऑफ एजु हमारे जब हम शिक्षा के उद्देश्य निर्धारित करते हैं तो हर शिक्षा का यही उद्देश्य होता है कि आपको वास्तविकता से रूबरू कराए, सही क्या है इसका दर्शन कराए। तो वो उस चीज़ का दर्शन तब होगा जब आपकी शिक्षा में मेटाफिजिक्स की नॉलेज होगी। और इसके साथ साथ वैल्यूज इनकलकेट करना भी शिक्षा का कार्य होता है, पाठ्यक्रम का कार्य होता है। तो आ, शिक्षा के उद्देश्यों में हम लोग एक्सियोलॉजी का भी प्रयोग करते हैं। उसके बाद दूसरा सवाल आया है, मेथड्स ऑफ टीचिंग किस फिलॉसफी की ब्रांच से रिलेटेड है, मेटाफिजिक्स के साथ, एपिस्टेमोलॉजी के साथ या एक्सियोलॉजी के साथ? तो यहाँ पर आपको बताना है what is real, what is truth. See, इसका जो जवाब है हर व्यक्ति के अनुसार अलग अलग है, हर दर्शन के अनुसार अलग है और हर इज्म के अकॉर्डिंग अलग डिफरेंट है। सो, uh, यही तो हम जानना चाह रहे हैं। फिलोसफी बेसिकली है ही ये द क्वेस्ट फॉर नॉलेज, हम यही तो जानना है कि what is real. So absolute real के बारे में अब फॉर एग्जांपल जैसे कल की क्लास में हम लोग जब आइडियलिज्म पढ़ेंगे तो वहाँ हम लोग पढ़ेंगे कि आइडियलिज्म ने रियलिटी किसको माना है। तो आइडियलिज्म के अकॉर्डिंग अगर आप आइडियलिस्ट हैं तो जाहिर सी बात है आप आइडियलिज्म को फॉलो करेंगे और, और फिर आप रियलिटी किसको मानेंगे, जो आइडियलिज्म को आइडियलिज्म बता रहा है। अगर आप प्रैग्मेटिस्ट हैं तो आप रियलिटी किसको मानेंगे, जो प्रैग्मेटिज्म प्रैग्मेटिस्ट अप्रोच कहती है। अगर आप रियलिस्ट हैं तो रियलिटी आप किसको मानेंगे, जो रियलिस्ट बोलता है, रियलिज्म बोलता है। अगर आप वेदांत को मान देंगे, मानते हैं तो आप रियलिटी मानेंगे परम ब्रह्म को, जो संसार है ये सिर्फ माया की दृष्टि से बना हुआ है। Ultimately we all are same, we all are one and the same thing, that is Brahma. ठीक है, तो जिस भी दर्शन को आप फॉलो करते हैं उसके अनुसार वास्तविकता की परिभाषा अलग अलग दी गई है। तो यहाँ मैं थोड़ा सा प्रश्न से हट गया, वापस आता हूँ। मैं आपको ये बता रहा था कि आपसे सवाल पूछा गया है कई बार कि मेथड्स ऑफ टीचिंग फिलोसफी की किस ब्रांच से है, तो आप बताएंगे methods of teaching are decided on in the epistemology branch of philosophy. तीसरा सवाल आपसे पूछा गया है कि that curriculum of school education और curriculum of education is decided, या कौन सी फिलोसफी की ब्रांच है जो करिकुलम को डिसाइड करने में असिस्ट करती है, तो आप बताएंगे axiology branch of philosophy assist in developing the curriculum of education, जो भी किसी भी लेवल पर हो। तो ये कुछ क्वेश्चन थे जो जनरली बार बार पूछे जाते थे, और अभी हम जब idealism, pragmatism, realism, naturalism, existentialism के बारे में पढ़ेंगे तब आपको मेटाफिजिक्स, एपिस्टेमोलॉजी, एक्सियोलॉजी बार बार बताई जाएगी। तो इसलिए आपको आ, क्वेश्चंस को पढ़ने के साथ साथ, लेक्चर लेने के साथ साथ आपको एक चार्ट बनाना चाहिए जिस पर आप एक तरफ सारे पॉइंट्स लिखें, reality, sorry metaphysics, epistemology, axiology, उसके साथ ही aims of education, methods of teaching, curriculum, school, teacher, discipline, ये सारे पॉइंट्स आप बनाएं और ऊपर हेडिंग में डालें आप आ, सारे इजम्स, यानी कि वेस्टर्न फिलोसफर, वेस्टर्न अलग लगाएं और इंडियन अलग लगाएं। जैसे कि वेस्टर्न में आपने आइडियलिज्म, आइडियलिज्म से शुरू किया, idealism, naturalism, pragmatism, realism, existentialism. और इस टेबल में आप एक कंपैरेटिव एनालिसिस करें क्लासेस को अटेंड करने के साथ साथ, तो उससे क्या होगा कि आपका एक बहुत अच्छा एक क्रिस्प नोट्स बन जाएंगे, जिससे कि आपको एक तो डिफरेंस क्लियर हो जाएगा। बहुत सी चीज़ों पे आपको लगेगा कि इन, इन चीज़ों में तो रियलिज्म और नेचुरलिज्म बिल्कुल एक जैसे लग रहे हैं और हैं ये दोनों अलग अलग थॉट्स, और यहाँ पर हमें रियलिज्म और प्रैग्मेटिज्म में कन्फ्यूजन है, यहाँ पे हमें नेचुरलिज्म प्रैग्मेटिज्म में कन्फ्यूजन है। तो अगर आप कंपैरेटिव एनालिसिस साथ के साथ करते चलेंगे तो आपको जो इस तरह की कन्फ्यूजन रहेगी वो बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। और आ, मैं मैं खुद भी लेक्चर आपके ले रहा हूँ और जो जो भी टीचर्स आपके लेक्चर लेंगे, I will try कि वो लोग भी आ, इस आ, इस चीज़ को फोकस करें कि जब वो कोई इज़्म को पढ़ाएं तो उनको बाकी इज़्म से डिफ्रेंशिएट करते हुए पढ़ाएं, क्योंकि काफ़ी कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है। बहुत से लोग मुझसे सवाल पूछते हैं, sir what is the difference between naturalism and realism? तो मेरा क्रॉस क्वेश्चन होता है कि what is the similarity between these two. तो जब वो सिमिलैरिटी बना बताते हैं तो ऑटो उसी सिमिलैरिटी से निकालते हुए मैं उनको डिफरेंस क्लियर कर देता हूँ। तो आ, अभी आ, हम लोग अभी आ, इस्लाम के बारे में पढ़ने वाले हैं और बहुत थोड़ा सा पढ़ेंगे, क्योंकि UGC NET point of view से अगर आप देखें तो there are five और टेन क्वेश्चन जो जनरली रिपीटेडली वही इस्लाम से आ रहे हैं। और रियलिटी नॉलेज वैल्यूज़ में अगर आप फोकस करेंगे तो इस्लाम धर्म का, जैसे आपने अभी दयानंद सरस्वती जी का क्रक्स पढ़ा कि वेद हैं, वेदों से संबंधित हैं, योग से संबंधित हैं और समाज सुधारक हैं, स्त्रियों के लिए, स्त्रियों के उत्थान के लिए कार्य किया है और धर्मों में से बुराइयों को निकालते हुए उनकी अच्छाइयों को मानने के लिए कहा है। तो उनका एक अपने क्रक्स समझ लिया कि दयानंद जी बेसिकली किस चीज़ के बारे में बोलते थे। तो अगर कोई स्टेटमेंट आएगी तो उस स्टेटमेंट को समझते हुए आप आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि दयानंद जी की स्टेटमेंट ये हो सकती है या नहीं हो सकती, क्योंकि आप, आप एक कैरेक्टरिस्टिक्स दयानंद जी की पढ़ चुके हैं। दयानंद जी की दयानंद जी के बारे में इतना मेन मेन जो चीज़ें उनकी पढ़ चुके हैं तो उनका एक कैरेक्टर आपके माइंड में बन गया है। तो इसी तरीके से आपको हर इज्म का एक कैरेक्टर बनाना है ताकि जब कोई स्टेटमेंट आए तो आप उसको स्टेटमेंट को पढ़कर बता सकें that this is the statement related to that particular ism. तो अब हम बात करते हैं इस्लाम की। इस्लाम में हमें बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना है, थोड़ी थोड़ी चीज़ें हैं जो हम लोग पढ़ने का प्रयास करेंगे।
देखिए, इस्लाम धर्म के प्रवर्तक कौन थे? पहला सवाल सभी को पता है, हजरत मोहम्मद साहब इस्लाम धर्म के प्रवर्तक थे। और सर हजरत मोहम्मद साहब के बारे में कहा जाता है कि ये लोगों के लिए बड़े भाग्यशाली थे। वो जिसके भी साथ जाते थे उसका बड़ा फ़ायदा होता था। ठीक है, तो एक बार अपने चाचा जी के साथ गए, वो अपने बिजनेस में इनको ले गए, इनके माता पिता का इंतकाल जल्दी हो गया था, तो वो इनके चाचा जी अपने साथ इनको बिजनेस पे ले गए। तो उस जिस जिस दौरान इनको लेके गए उस दौरान उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ व्यापार के अंदर। उसके बाद फिर इनको ये रिपीटेडली लेके जाने लगे और इसी तरीके से काफ़ी लोगों में ये बात फैल गई कि ये जो बच ये जो बालक है इसमें इसको ज, इसको बड़ा इसका लक बड़ा अच्छा है, तो बहुत से लोग उनको पसंद करना शुरू कर दिया बहुत से लोगों ने। और उसी तरीके से इनकी जो शादी हुई थी वो हज़रत खदीजा से हुई थी 25 वर्ष की उम्र में, और उस समय हज़रत खदीजा जो थी वो 40 वर्ष की थी। <coughs> इसके बाद ये इनका एक पूछा जाता है कि ये इन्हें ऐसा लगता था कि कोई एक सुपर नेचुरल पावर है जो इनको प्रीचिंग्स करती है, उसको ये ध्यान लगा के सुनने का प्रयास करते थे। तो इन्होंने एक पहाड़ी थी हीरा पहाड़ी, वहाँ इन्होंने ध्यान लगाने का ध्यान लगाते थे, इबादत करते थे। और रमज़ान के मही उसी दौरान रमज़ान के महीने में ही एक फरिश्ता जिस जिसको जिब्राइल कहा जाता है, अल्लाह का फरिश्ता इनको कहा गया है कुरान में, तो जिब्राइल ने इनको एक शब्द कहा, वो शब्द था इकरा। इकरा का मतलब होता है उठ और पढ़, उठ और पढ़। और जिब्राइल ने जब उनको वो आ, संदेश दिया तो उसके बाद फिर जिब्राइल के द्वारा प्राप्त ज्ञान को इनको अपने अंदर से ऐसा लग रहा था कि वो जो ज्ञान इनको प्राप्त हुआ है वो जिब्राइल जो उनको दे रहा था वो ज्ञान उनको अंदर संचित होता जा रहा था। तो उसी ज्ञान को इन्होंने कुरान शरीफ के रूप में आगे चल के लिखा। तो जो ये कहा जाता है जो कुरान शरीफ में जो भी बातें लिखी गई हैं वो सभी बातें अल्लाह के द्वारा कही गई बातें हैं जो अल्लाह ने अपने फरिश्ते जिब्राइल के द्वारा हज़रत मोहम्मद साहब तक पहुंचाई और हज़रत मोहम्मद साहब ने उनको आत्मसात करते हुए उन आ, को आयतों के रूप में, उनको कुरान शरीफ के रूप में लिखा। अच्छा, ज्ञान प्राप्त करने के बाद वो जब एक्चुअली जब इनको ज्ञान प्राप्त हुआ था उस समय काफ़ी मल्टी एक तरीके से बहु बहु ईश्वरवादी विचारधारा चल रही थी और लोग सैकड़ों मूर्तियों की पूजा करते थे। तो जब इनको ज्ञान प्राप्त हुआ, ज्ञान प्राप्त के बाद फिर उन्होंने उसका प्रचार करना आरंभ किया और जब उन्हें जब उन्होंने उसका प्रचार करना आरंभ किया तो इनके कई सारे विरोधी उत्पन्न हो गए जो इनको मारना चाहते थे। <coughs> तो इसके लिए फिर उन्होंने अल्लाह के हुक्म से इन्होंने मक्का को छोड़कर ये फिर मदीना में आ गए और मदीना में आकर उन्होंने अपने उपदेश देने आरंभ किए। तो ये छोटी सी ब्रीफिंग थी हजरत मोहम्मद साहब के बारे में। इसमें से अभी तक जो सवाल आपको आया है, इकरा के बारे में आपसे पूछा था, इकरा का अर्थ क्या है? उठ और पढ़, उठ पढ़, ठीक है। और इस्लाम धर्म के प्रवर्तक के बारे में आपसे प्रश्न आया है, हजरत मोहम्मद साहब को इस, इस्लाम धर्म का प्रवर्तक कहा जाता है। जिब्राइल के बारे में आपको प्रश्न आया कि जिब्राइल कौन था या क्या था, तो उसके बारे में बता सकते हैं कि ये अल्लाह का फरिश्ता था जिन्होंने मोहम्मद हजरत मोहम्मद साहब को ज्ञान दिया। अच्छा, अब इस्लाम धर्म के उपदेशों पर आते हैं जो कि हमारे मेन क्रक्स है, सबसे ज़्यादा ध्यान से समझना है, जिससे जिससे कि हमें इस्लाम धर्म का एक संदर्भ समझ में आएगा, एक कंटेक्स्ट समझ में आएगा। आ, आप में से बहुत से लोग हो सकता है कि इस्लाम धर्म को फॉलो करते हो तो वो और अच्छे से इस चीज़ को समझते होंगे। We have tried our level best कि हम उसमें से वो चीज़ें निकालें जो हमारी शिक्षा में प्रयोग में लाई जा सकती हैं। और हर धर्म की तरह इस्लाम भी व्यापक है, बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन उसमें से हमने उसका क्रक्स निकाल के रखा है। जैसे कि एक सबसे पहला चीज़ ये बताते हैं कि अल्लाह एक है और निराकार है। यहाँ पर ये ब्रह्म से मैच खाते हैं, क्योंकि वेदांत भी जो बोलते हैं वो बोलते हैं ब्रह्म एक है और निराकार है, ठीक है। और लोगों की आ, संतुष्टि के लिए उसको सगुण ब्रह्म बनाया गया, उसी को फिर बाद में ईश्वर की संज्ञा दी गई। तो ये भी कहते हैं कि अल्लाह अल्लाह एक है और निरा निराकार है, और इसको क्योंकि ये निराकार है इसलिए इसको मूर्ति के रूप में पूजना गलत है। ये लॉजिक देते थे मूर्ति। जिब्राइल नाम किसने दिया, ये इस देखिए इसके बारे में जितनी भी चीजें बताई हैं ये हजरत मोहम्मद साहब ने बताई है। जब हजरत मोहम्मद साहब को सारा ज्ञान प्राप्त हुआ है उसी दौरान ही उनको ये, ये भी ज्ञात हुआ कि जिब्राइल फरिश्ते ने उनको ज्ञान प्राप्त किया, ज्ञान दिया है। हाँ, दूसरी बात ये बताते हैं कि अल्लाह ने सारी दुनिया को बनाया है और वही इसका पालनहार है। पहली बात, अल्लाह एक है, निराकार है। दूसरा, अल्लाह ने ही सारी दुनिया को बनाया है, वही पालनहार है। तीसरी चीज, एक दूसरे से लड़ना, एक दूसरे का से झगड़ना, एक दूसरे का खून करना, मारना, एक दूसरे का माल हड़पना, ये हराम बोला गया है, इसको नहीं करना चाहिए बिल्कुल भी। और औरतों के मामले में, क्योंकि जिस समय ये इस्लाम धर्म दिया था उस समय औरतों पे बहुत ही जुल्म हुआ करते थे, तो औरतों के मामले में इन्होंने एक शब्द लिखा है कि औरतों के मामले में अल्लाह से डरना चाहिए, क्योंकि अगर आप औरतों से सही व्यवहार नहीं करोगे तो आपके साथ भी सही व्यवहार नहीं होगा। तो सबसे अच्छा व्यवहार यदि आपको किसी के साथ करना है तो औरतों के साथ आपको अच्छा व्यवहार अच्छे तरीके से पेश आना चाहिए। इसके अलावा कुरान शरीफ को पढ़ने के साथ साथ उस पर अमल करने के बारे में कहा जाता है। तो ये तो कुछ कॉमन सी बातें थी, आप लोगों को भी पता होंगी। अब एक सवाल आपसे आता है कि एक सच्चे मुसलमान के पांच कौन कौन से ऐसे फ़र्ज़ हैं जो उसे कहा गया कि उसे अपने जीवन में ज़रूर करने चाहिए। तो ये जो पांच फ़र्ज़ हैं उनको मैंने एक शॉर्ट फॉर्म बनाई है, हक नज़र। मैं रिपीट करता हूँ, हक नज़र। इससे आपको याद रहेगा, पांचों की पांचों फॉर्म, पांचों की पांचों चीज़ें याद रहेंगी। हक नज़र, पहले इनका फुल फॉर्म पढ़ लेते हैं, फिर उसको सीक्वेंसिंग कर लेंगे। हक नज़र में ह से हज है, क से कलमा है, न से नमाज है, ज से ज़कात है और र से रमजान है। ह से हज, क से कलमा, न से नमाज, ज से ज़कात और रा से रमजान। अब इसको सीक्वेंसिंग में करें तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कलमा की। कलमा आ, किसी भी कार्य को आ, शुरू करने से पहले एक आ, जैसे हम लोग मंत्र का उच्चारण करते हैं, ऐसे ही एक सेंटेंस है जिसको पढ़ा जाता है, जिसको कलमा कहा जाता है। आ, कलमा आप लोगों ने सुना भी होगा, जैसे जब कहा जाता है ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, ये आ, ये कार्य जो भी कार्य आप करते हैं उससे पहले ये इस कलमा को पढ़ा जाता है। ठीक है, कलमा के बाद फिर नमाज, हर आ, मुसलमान को नमाज पढ़नी चाहिए पांच वक्त। कलमा हो गया, नमाज हो गया, नमाज के बाद है ज़कात। ज़कात होता है आपके धन का एक हिस्से का दान देना चाहिए। कुरान शरीफ कहता है कि अगर आप अपने हिस्से का एक, अपने धन के, अपनी आय का एक हिस्सा दान देते रहेंगे तो आपके जितने भी, अगर आपसे कोई गलती से भी कोई बुरा कार्य हुआ है तो उसका आपको उसके, उसका बुरा जो फल है वो आपको नहीं लगेगा। तो ज़कात बहुत ही आवश्यक माना गया है। इसके बाद है रमज़ान। रमज़ान के महीने में इन्होंने कहा है कि पूरी फास्टिंग है। अच्छा व्यवहार तो सबके साथ करना ही चाहिए, बिल्कुल सही बात है। और रमज़ान, रमज़ान के बारे में बताया, रमज़ान आप सभी जानते हैं, रमज़ान का महीना प्रॉपर आता है साल में दो बार। और इसमें हम लोग, इसमें सॉरी मुस्लिम जो हैं वो जो मुस्लिम इस्लाम धर्म का पालन करते हैं वो अपना फास्टिंग करते हैं। There are certain rules सहरी और इफ्तार, इफ्तार के लिए जो सुबह का और शाम का इनका खाना रहता है, और कुछ चीज़ें उनको फॉलो, फॉलो करते हुए रमज़ान में फास्टिंग की जाती है। और इसके अलावा हज, हज के बारे में कहा गया कि हज केवल अपने ईमान और नेकी की कमाई से ही करना चाहिए। अगर आप बेईमानी की कमाई से अगर हज करते हैं, जैसे हम लोग हिंदू धर्म में, सनातन धर्म में तीर्थ यात्रा के बारे में कहा गया, इसी तरीके से इस्लाम में हज के बारे में कहा गया। तो एक इन पांचों को याद रखेंगे तो हक नज़र इसकी शॉर्ट फॉर्म है, जिसको मैं अभी एक्सप्लेन कर चुका हूँ। तो इसके साथ ही अब हम बात करते हैं फिलॉसफी, दर्शन की बात कर रहे हैं तो ज्ञान मीमांसा, सॉरी तत्व मीमांसा, ज्ञान मीमांसा, मूल्य मीमांसा की बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं इस्लाम एंड मेटाफिजिक्स। तो इस्लाम के अनुसार तत्व मीमांसा क्या है? तत्व मीमांसा वास्तविकता के संदर्भ में प्रश्न करती है और इस्लाम के अनुसार जो वास्तविकता है वह यह है कि पूरा का पूरा जो संसार है ये अल्लाह ने ही इसका निर्माण किया है। Humans are the best creation of Allah, और मनुष्य को अल्लाह ने अपनी इबादत के लिए बनाया। जितनी चीज़ें बनाई हैं उसका उपभोग करने, मनुष्य को उपभोग करने के लिए बनाई है, और मनुष्य को बनाया गया है अल्लाह की इबादत करने के लिए। और इनका एक फेमस कोट जो मैंने आपको बताया, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, इसका अर्थ है कि अल्लाह के सिवा कोई और पूजनीय नहीं है तथा मोहम्मद और, और उसके रसूल, अल्लाह के अलावा कोई और पूजनीय नहीं है। <coughs> इसके अलावा रियलिटी अगर आप पूरी तरह की मोटे मोटे तौर पे देखें तो रियलिटी बस ये की बात बताते हैं, वास्तविकता क्या है कि ये पूरा संसार को समझ लीजिए कि पूरा संसार जो है वो अल्लाह ने ही बनाया है, इसलिए और उस पर आपको पूरा फेथ करना है और आपको बनाया गया है अल्लाह की इबादत के लिए। It is the reality as per Islam. इसके बाद हम बात करते हैं ज्ञान मीमांसा की। ज्ञान मीमांसा यानी कि epistemology, epistemology deals with knowledge, और हजरत साहब के अनुसार और कुरान शरीफ के अनुसार अब ज्ञान, ज्ञान की बात करें तो हजरत साहब इस बारे में एक लाइन उन्होंने बोली है कि ज्ञान ही अमृत है। ज्ञान ही अमृत है, यानी कि नॉलेज, नॉलेज को ही इन्होंने एक तरीके से पैराडाइज माना कि इस, इस, यही इससे बड़ा कोई, इससे अच्छी कोई चीज़ नहीं है इस दुनिया में। और ज्ञान भी दो तरह का है, इन्होंने बताया है, ध्यान से सुनिएगा। इस्लाम में ज्ञान के दो प्रकार बताए हैं। पहला है इल्म ए गैर शरीदा, इल्म ए गैर शरीदा, इसका अर्थ होता है भौतिक ज्ञान, यानी सामान्य ज्ञान, सामान्य चीज़ों का ज्ञान, संसार का ज्ञान, संसारिक चीज़ों का ज्ञान। और इसके बाद है इल्म ए शरीदा, इल्म ए शरीदा को बोला इन्होंने अध्यात्म का ज्ञान, यानी कि अल्लाह के द्वारा प्रकट किया गया ज्ञान, यानी कि कुरान शरीफ में जो बातें लिखी गई हैं जिनसे आपको अध्यात्म के बारे में, अपने जीवन के उद्देश्य के बारे में पता चलता है, उसका जो ज्ञान है वही, वो जो है इल्म ए शरीदा कहा गया है। इल्म ए गैर शरीदा, इल्म ए शरीदा, इल्म ए गैर शरीदा भौतिक ज्ञान को कहा है और इल्म ए शरीदा आध्यात्मिक ज्ञान को कहा है, जो कि अल्लाह के द्वारा कुरान शरीफ के रूप में आपको दिया गया है। इसके बाद इन्होंने ज्ञान प्राप्त करने के साधन के बारे में बात करें, ज्ञान कैसे प्राप्त होगा, तो ज्ञान प्राप्त करने के जो साधन है उनको उन्होंने दो कैटेगरी में डिवाइड, तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है। पहला है इल्मुल यकीन, इल्मुल, इल्म उल यकीन। इल्मुल यकीन का अर्थ है अनुमान के द्वारा ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है। दूसरा इन्होंने बोला है ऐनुल यकीन। ऐनुल यकीन का मतलब है आंखों से देखकर ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है। और तीसरा इन्होंने बोला है हक्कुल यकीन, यानी कि स्पर्श करके देखकर भी ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है। इसके अलावा अगर कुल मिला के अगर इन, इन तीनों की बात करें, अनुमान के द्वारा, आंखों से देखकर, स्पर्श करके जो ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है, तो अगर हम बात करें तो ये भौतिक ज्ञान की प्राप्ति के लिए उन्होंने कहा है कि अगर हम भौतिक ज्ञान की प्राप्ति करना चाहते हैं तो सेंस ऑर्गन से आप ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। तो सेंस ऑर्गन से ज्ञान प्राप्त करने को, एक कानों से सुनी गई बातों को ज्ञान उन्होंने नहीं बोला है, इस बात को ध्यान से सुनिएगा। कानों से सुनी गई बात को ज्ञान नहीं बोलते हैं। आपने अनुमान लगाया, आपने आंखों से देखा, आपने स्पर्श किया, तभी आप उसको ज्ञान मानेंगे। तो इंद्रियों से प्राप्त ज्ञान को ये भौतिक ज्ञान की प्राप्ति के लिए मानते हैं। और इसके अलावा आध्यात्मिक ज्ञान को प्राप्ति के लिए आपको जितनी भी मोहम्मद पैगंबर के द्वारा जो भी आपको बताया गया है, कुरान में जो आयतें दी गई हैं, उन आयतों को यदि आप पढ़ेंगे तो वहां से आपको आध्यात्मिक ज्ञान की प्राप्ति होगी। इसके बाद हम बात करते हैं एक्सियोलॉजी की, यानी कि मूल्य मीमांसा की। तो इस्लाम के अनुसार मूल्य या मूल्य, मूल्यों को हम क्या बोलेंगे, वे ऑफ लाइफ। तो उन्होंने दो तरह के मूल्य के अर्थ लिए हैं, एक सामान्य अर्थ और एक विशिष्ट अर्थ। तो सामान्य अर्थ में इनके अनुसार मूल्यों का अर्थ शांति से है, पीस से है, कि पीस मेंटेन करके रखना है, यही एक सामान्य अर्थ है मूल्यों को बनाए रखने का। शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो शांति की शिक्षा दे आपको। इसके अलावा हम बात करते हैं विशिष्ट मूल्यों, विशिष्ट अर्थ की बात करते हैं। तो इस्लाम के अनुसार मूल्य मीमांसा का जो विशिष्ट अर्थ बताया गया है वो बताया गया है कि अपने आप को पूरी तरीके से अल्लाह को समर्पित कर दीजिए। उसके साथ साथ आप जितने भी, और उसको समर्पित करने के लिए आपको क्या करना है, आपको सभी को समान नज़र से देखना है, आपको भाईचारा बना के रखना है, आपको पांचों जो कर्तव्य बताएं उनका बहुत ईमानदारी से पालन करना है, आपको प्रेम और शांति के साथ रहना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो ऐसा करते हुए आप अपने आप को पूरी तरीके से अल्लाह को समर्पित करते हैं, तभी आप विशिष्ट मूल्यों का पालन कर पाते हैं। तो इसके अलावा जो मैंने आपको पांच कर्तव्य बताए थे वो भी मूल्यों में ही आते हैं, जो मैंने हक नज़र के रूप में आपको बताया था। तो मेटाफिजिक्स, एपिस्टेमोलॉजी और एक्सियोलॉजी, इस्लाम के अकॉर्डिंग ये तीनों पढ़ने के बाद अब एक बार इनको तीनों पर नज़र डालते हैं।
मेटाफिजिक्स डील्स विद रियलिटी, और रियलिटी इनके अनुसार क्या है कि अल्लाह ने सब कुछ बनाया है और वस्तुएं भी बनाई हैं और इंसान को भी बनाया है। वस्तुएं इंसान के लिए बनाई हैं और इंसान को अल्लाह की इबादत के लिए बनाया है। तो यदि आप वस्तुओं का उपभोग करते हैं, चीज़ों का उपयोग करते हैं, तो अल्लाह की इबादत करना भी ना भूलें। तो ये वास्तविकता है। इसके बाद हम बात करते हैं मूल्य ज्ञान मीमांसा की। तो ज्ञान मीमांसा के इन्होंने साधन बताए जो मैंने आपको बताया था। एक भौतिक भौतिक संसार का ज्ञान बोला है, एक इन्होंने आध्यात्मिक संसार का ज्ञान बोला है। और भौतिक संसार का ज्ञान भौतिकता से प्राप्त होता है, आध्यात्मिक संसार का ज्ञान आपको कुरान की आयतों से प्राप्त होता है। इसके बाद हम बात करते हैं मूल्य मीमांसा की। तो मूल्य मीमांसा के लिए इन्होंने बताया कि जो पांच कर्तव्य हैं मोटे मोटे तौर पर आप उनको मूल्य मीमांसा मान सकते हैं। इसके साथ साथ विशिष्ट अर्थ के रूप में मेन पीस, सामान्य अर्थ के रूप में शांति को यह सबसे बड़ा मूल्य मानते हैं, और विशिष्ट अर्थ के रूप में ये कहते हैं कि अपने आप को अल्लाह को समर्पित कर देना ही सबसे बड़ा मूल्य है, जिसके लिए आपको समानता, भाईचारा, प्रेम, दया व दान की आवश्यकता पड़ेगी और पांच कर्तव्यों को ईमानदारी से निभाना होगा। इसके बाद हम बात करते हैं इस्लाम के अनुसार शिक्षा के उद्देश्य क्या होने चाहिए। तो आपको जो सवाल आ सकता है वो मुख्य चीज़ों पर आएगा, तो वो मैं आपको साथ के साथ बताता रहूँगा। इस्लाम के अनुसार जो शिक्षा का मुख्य उद्देश्य होना चाहिए, ज्ञान का विकास। ज्ञान का विकास। मोहम्मद साहब कहते हैं कि अगर आपको जीवन जीना है तो इसके लिए आपको इस दुनिया का ज्ञान लेना आवश्यक है, लेकिन अगर आपको मुक्ति पानी है, निजात पानी है इस संसार से, तो निजात पाने के लिए आपको अल्लाह के आदेशों का पालन करना आवश्यक है। तो शिक्षा ऐसी हो जो आपको सही ज्ञान दे, जीवन का भी ज्ञान दे और मुक्ति का भी ज्ञान दे। तो मुक्ति की बात ये भी करते हैं, लेकिन मुक्ति प्राप्त करने के लिए आपको अल्लाह के आदेशों का पालन करना पड़ेगा। और अल्लाह के आदेश किसमें लिखे हुए हैं? कुरान शरीफ में लिखे हुए हैं। आपको कुरान शरीफ को पूरी तरीके से मानना होगा। इसके अलावा ये सांस्कृतिक विकास की बात करते हैं। सांस्कृतिक विकास के लिए एक शरीयत बना हुआ है और उस शरीयत को उन्होंने शरीयत में दिए गए कानूनों का पालन करने के लिए कहा है इन्होंने। और उन्होंने कहा कि यदि आप शरीयत में दिए गए कानूनों का पालन करेंगे और कुरान में शरीफ में दी गई बातों का अगर आप पालन करेंगे तो आप ऑटोमेटिकली सांस्कृतिक विकास भी करेंगे। तो मुक्ति के लिए सॉरी ज्ञान का विकास करने करना शिक्षा का उद्देश्य है। ज्ञान के विकास में दो बातें बताई, एक जीवन जीने के लिए ज्ञान आवश्यक है और मुक्ति के लिए ज्ञान आवश्यक है। दोनों के लिए किस चीज़ का आवश्यकता वो बताया मैंने आपको। कि सांस्कृतिक विकास के लिए उन्होंने कहा कि शरीयत में दिए गए कानून जो बताए गए हैं उसको भी पूरे तरीके से उसका पालन किया जाए। नैतिक और चारित्रिक विकास के लिए इन्होंने कहा कि सभी के लिए नैतिकता और कैरेक्टर ये सबके लिए आवश्यक है और शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो नैतिकता और चरित्र का विकास करे। और इसके अलावा कला, कौशल, व्यवसाय की शिक्षा के लिए भी इन्होंने आ, कहा है।
तो ये कुछ ऐसी बातें हैं जो आ, हमने पढ़ तो ली हैं, लेकिन फिर मुझे नहीं लगता कि प्रश्न पूछा जा सकता है। लेकिन एक आइडिया आपको लग गया कि इस्लाम के अकॉर्डिंग अगर हम शिक्षा बनाते हैं, हालांकि इस्लाम में ऐसा कहीं नहीं लिखा हुआ कि ऐसे शिक्षा, मुख्य तौर पे इस्लाम तो यही मानता है कि कुरान शरीफ ही मतलब एक वेल वर्स्ड, एक पूरी सब, सब अपने आप में संपूर्ण है, तो उसका ही पालन करना उसकी शिक्षा संपूर्ण शिक्षा है। लेकिन उसको अगर हम आधुनिक शिक्षा से जोड़ेंगे तो इस्लाम की कौन सी ऐसी बातें हैं जो आधुनिक शिक्षा के संदर्भ में सही हो सकती हैं, उन्हीं बातों को लेते हुए मैंने ये पॉइंट्स बनाकर आपको बताए हैं। इसके अलावा शिक्षा की पाठ्यचर्या के बारे में इन्होंने कहा है कि भौतिक विषय, मैंने बताया जैसे जीवन का ज्ञान भी इन्होंने आवश्यक बोला है, तो भौतिक विषय और धार्मिक विषय दोनों ही पढ़ाए जाने चाहिए। भौतिक विषय के साथ भौतिक क्रियाएं, धार्मिक विषय के साथ धार्मिक क्रियाएं भी सिखाई जानी चाहिए। शिक्षण विधियों की बात करें तो कई सारी विधियां हैं, लेकिन अनुकरण विधि को ये प्राथमिक लेवल पे बहुत इंपॉर्टेंट मानते हैं, क्योंकि छोटे बच्चे होते हैं उनको सिखाने के लिए अनुकरण विधि फॉलो करने की विधि के लिए क्या कहते हैं, इमिटेशन मेथड जिसे बोलते हैं। और इसके अलावा इन्होंने लेक्चर मेथड को बोला है, हाई लेवल पे लेक्चर मेथड होना चाहिए, और self learning, rational rational approach और डेमोन्स्ट्रेशन अप्रोच, ये कॉमन सी चीज़ें हैं जो हर हर धर्म में इन चीज़ों के बारे में बताया गया है। तो इसमें कुछ स्पेशल नहीं है जिसमें से अलग से आपको सवाल पूछा जा सकता है, लेकिन हाँ ये कुछ विधियां हैं जो उन्होंने कही हैं। और तो इसमें से आपको अनुकरण विधि पर सवाल बन सकता है कि अनुकरण विधि या इमिटेशन मेथड प्राइमरी स्टेज पर होना चाहिए, किसने इस पर बल दिया है, तो इस्लाम ने इस पर बल दिया है। इसके अलावा अनुशासन की बात करें तो उन्होंने मोहम्मद साहब के द्वारा दिखाए गए मार्ग पर चलने को ही अनुशासन बोला है। और शिक्षक और शिक्षार्थी की बात करें तो उन्होंने कहा है कि शिक्षक का जो मुख्य कार्य होता है, इसमें एक टेक्निकल वर्ड यूज किया है, कुफ्र। कुफ्र का मतलब होता है कि अल्लाह की किसी दूसरे से तुलना करना। कुफ्र का अर्थ क्या होता है? अल्लाह की किसी दूसरे से तुलना करना। तो इनको इन्होंने कहा है कि शिक्षक का सबसे मेन काम है कि कुफ्र का अंधकार समाप्त कर ईमान का प्रकाश लेके आना। ईमान क्या है? एक आ, एक अल्लाह पे विश्वास रखना, ये आपका ईमान है। और कुफ्र क्या है कि अल्लाह की तुलना किसी और से करना। अगर आप अल्लाह की, इसीलिए मूर्ति पूजा करने वालों को ये काफिर कहते हैं। तो आ, कुफ्र एक शब्द है, इसका अर्थ आपसे पूछा जा सकता है कि अगर आप अल्लाह की तुलना किसी और से करते हैं तो इसको कुफ्र कहा जाता है। तो कुफ्र के अंधकार को समाप्त करना और ईमान का प्रकाश लाना ही शिक्षक का सबसे प्रमुख कार्य है। ठीक है, इसके अलावा अब शिक्षक को अपने विषय का ज्ञान होना चाहिए, उसके साथ साथ कुरान का भी ज्ञान होना चाहिए, क्योंकि इन्होंने आप देखेंगे कि इस्लाम ने दो तरह के विद्यालयों की बात की जाती है, मकतब और मदरसा की। मकतब आपका प्राइमरी एजुकेशन से रिलेटेड है, मदरसा आपका हायर एजुकेशन से रिलेटेड है, लेकिन दोनों में ही कॉमन एजुकेशन के साथ साथ इस्लाम धर्म की शिक्षा अनिवार्य होती है। मतलब आपको उसमें उसके साथ साथ आपको कुरान भी साथ के साथ पढ़ाई जाएगी। और जिस दिन से जिस दिन बच्चे को कुरान शरीफ का को पढ़ना, उसको सुनना या उसको आरंभ आरंभ कराई जाती है कुरान शरीफ, उसी दिन को उन्होंने बिस्मिल्लाह संस्कार के रूप में कहा है। और बिस्मिल्लाह संस्कार करने के लिए जो एज बताई है वह एज चार साल चार महीने चार दिन की है। चार साल चार महीने चार दिन की है। और इसको याद कर लीजिए क्योंकि बिस्मिल्लाह पद्धति कब आ, कि, किस एज में कराई जाती है इस पर आपको सवाल आया है। मकतब कौन सी शिक्षा से संबंधित है? प्राथमिक शिक्षा से संबंधित है, ये सवाल आपको आया है। मदरसा किस शिक्षा से संबंधित है? हायर एजुकेशन से संबंधित है, ये सवाल आपको आया है। अब आपसे सवाल पूछा सक, पूछा जा सकता है कि मकतब में कौन सी शिक्षण विधि का बारे में कहा है। तो मकसद क्योंकि मकतब क्योंकि प्राइमरी शिक्षा से संबंधित है तो प्राइमरी शिक्षा में इन्होंने नकल विधि या इमिटेशन मेथड यानी कि अनुकरण विधि के बारे में बोला है। तो ये सवाल आपसे पूछा जा सकता है कि मकतब में कौन सी विधि का प्रयोग करने के लिए उन्होंने कहा है कि मकतब में इमिटेशन मेथड का प्रयोग अधिकतर किया जाता है। हाँ, नायकी पद्धति, नायकी पद्धति देखिए, ये जो मॉनिटोरियल सिस्टम है, मॉनिटोरियल सिस्टम में इस्लाम और वैदिक, क्योंकि दोनों में ही मॉनिटर्स बनाए जाते थे जो क्लास को हैंडल करते थे, और इस्लाम में इस्लाम में भी बनाए गए हैं और वैदिक में भी बनाए गए हैं। तो यूजीसी नेट के अगर आप क्वेश्चन देखेंगे तो उसमें मॉनिटोरियल सिस्टम को वेद वेदों से जोड़ा गया है, और आ, लेकिन कई किताबों में मॉनिटोरियल सिस्टम को आ, इस्लाम में भी दिया गया है, तो इसलिए इस क्वेश्चन पे कंफ्यूजन क्रिएट होती है। और अगर आपको इस सवाल में दोनों ही ऑप्शन आते हैं तो दोनों में से कोई भी आप लगाएंगे, दोनों ठीक हो सकते हैं, दोनों के लिए हमारे पास संदर्भ है। तो कुछ किताबों में मॉनिटोरियल सिस्टम का बड़ा सिंपल सा मतलब मॉनिटर बनाना, मॉनिटर बनाकर, जैसे मकतब और मदरसा में जनरली क्या होता था, स्पेशली मकतब में, कि एक ही टीचर होते थे जिनको हाफिज जी कहते थे या सामान्य भाषा में हम मुल्ला जी भी बोलते हैं, तो वो ही जो थे वो बच्चों को पढ़ाया करते थे। और वो क्या करते थे कि कई बार जैसे वो नहीं है तो वो अपनी जगह पर किसी किसी एक बच्चे को मॉनिटर क्लास का बना के रखते थे जो बाकी बच्चों को ज्ञान देता था। ठीक है, तो ये ये प्रैक्टिस इस्लाम में भी बहुत शुरू से चल रही है, लेकिन वेदों में भी इस प्रैक्टिस का जिक्र है, गुरुकुल सिस्टम में भी मॉनिटोरियल सिस्टम का जिक्र किया गया है, तो दोनों में ही ये पूछा जा सकता है। तो ये it's a question of confusion, क्योंकि ये दोनों जगह दिया गया है अलग अलग किताबों में, तो किताबों का संदर्भ उठाते हुए आप इस क्वेश्चन को चैलेंज कर सकते हैं।
तो इसके साथ ही विद्यालय की अगर हम बात करें, हाँ, प्राथमिक शिक्षा प्लस इस्लाम शिक्षा ये मकतब में, उच्च शिक्षा प्लस इस्लाम की शिक्षा मदरसा में, और केवल इस्लाम की शिक्षा जहाँ दी जाती है उन्हें उलम कहा जाता है। जहाँ केवल इस्लाम की शिक्षा दी जाती है उन्हें उलम कहा जाता है। What is the relationship between teacher and student? हाँ, टीचर एंड स्टूडेंट के लिए इन्होंने कहा है कि एकदम पिता और पुत्र की तरह होने चाहिए। जो रिलेशनशिप एक बाप का अपने बेटे से होता है वही रिलेशनशिप एक अध्यापक का अपने बच्चों से होना चाहिए एज पर इस्लाम। तो काफ़ी सारी चीज़ें मैंने इसमें शामिल की हैं इस्लाम में। होपफुली जो क्वेश्चंस आपको आए हैं एग्ज़ाम में मैंने सारे कवर कर दिए होंगे। इन केस अगर कोई क्वेश्चन रह जाता है तो आप कमेंट कर सकते हैं। और आ, मुझे मेरी मेल है Yogesh R H S P G C at the rate Gmail dot com, वहाँ मुझे मेल कर सकते हैं। और या, या ग्रुप पे क्वेश्चन कर सकते हैं। ग्रुप पे टेलीग्राम ग्रुप से हम लोग जुड़े हुए हैं। माध्यमिक शिक्षा का कॉन्सेप्ट ही नहीं है, हायर एजुकेशन और प्राइमरी एजुकेशन। हायर एजुकेशन का मतलब बहुत हायर एजुकेशन नहीं, यहाँ पे हायर एजुकेशन का मतलब माध्यमिक और उच्च माध्यमिक शिक्षा से ही है, ठीक है। तो प्राइमरी एजुकेशन और हायर एजुकेशन का ही कॉन्सेप्ट है। माध्यमिक एजुकेशन के लिए कोई अलग से कोई इंस्टीट्यूशन नहीं बनाया गया है। प्राइमरी से ऊपर की जितनी भी शिक्षा है वो मदरसा में ही दी जाती है। सो, आज की क्लास को हम यहीं तक सीमित करते हैं। होपफुली आपको मज़ा आया होगा और आप I have tried my best कि मैक्सिमम चीज़ें मैं कवर कर दूं। कल की क्लास में, कल भी मेरी ही क्लास होगी और आइडियलिज्म की क्लास है, और कल की क्लास में हम लोग वेस्टर्न फिलोसफी शुरू करेंगे क्योंकि इंडियन फिलोसफी हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। तो इन केस अगर आपकी कोई भी क्वेरी है इंडियन फिलोसफी से रिलेटेड तो आप आज ही अपने ग्रुप पे पोस्ट कर दीजिए, टेलीग्राम ग्रुप पे या आप फेसबुक ग्रुप पे भी डाल सकते हैं। बाद में भी इस, इसको देख सकते हैं क्योंकि फेसबुक ग्रुप पे ही आपका वीडियो रहेगा। तो उसी कमेंट बॉक्स में आप अपना क्वेश्चन ज़रूर डाल दें, क्योंकि जो आपके क्वेश्चन होंगे मैं कोशिश करूंगा कि पहले उनके जवाब दे दूं, क्योंकि जब इंडियन फिलोसफी आपकी कंप्लीट हो जाएगी फिर हम वेस्टर्न फिलोसफी को एक अच्छे तरीके से शुरू कर पाएंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you so much, good night.